तो गाइज मैं आओ गई हूं नादोके रेडी अपने घर पर यह से रहती है और अभी देखना इनका रूप बदल जाएगा वाले पाओ भाजी तो गाइज मेरी प्लेट हो गई रेडी तो गाइज हमारी थोड़ी दर पाओ भाजी बनने वाली रेफ हाई गाइज गुड मार्निंग वेल्कम बैक टू माय यूट्यूब चैनल तो मैं सब्सक्राइब करूंगी और हम चाहिए सब्सक्राइब कर लेना अब मेरे चाय बन चुके हैं और मैंने खुदी बनाई है और चाय बी के मां जाओंगे नहाने अफिश प्रम तयार होंगी तो जब मैं नहां कराते हूं फिर मैं आप से मिलती हूं काइज मैं हो गई हूँ नाद हो के रैटी अच्छे से और आप निकलने वाले हैं थोड़ी देर में अभी मेरे भाई आने वाले हम भाई और मैं जा रहे हैं बाभी को लेने तो अभी आप से मिलती हूँ आप मेरा लेगी जाड मैंने यह सूट वेयर करा है ग्रेय कलर का तो गाइज यह है मेरा सूट फुल लुक यह वादी सैंडल्स और यह सूट मैंने आज वेयर करा है मिरर थोड़ा गंदा रहा है इसको इग्नोर करें और कैसा हम निकलने वाले हैं भी थोड़ी देर में बस कैसा लग रहा है यह सूट मैंने वैसे बहुत बार पैन लिया आज मैंने वेयर कर लिया है अबे मेरो पर पानी फाक रहा है सारा गैस तो हम निकल चुके हैं तो हम थोड़ी देर में पहुँच जाएंगे हमें मेरट जाना है तो हमें टाइम लगेगा कम से कम देड़ घंटे के आसपास हमें टाइम लगेगा तो अब हम रास्ते में गाइस हम आदे रास्ते पहुच गया है और मेरे भाई गई है फ्रूट्स ले ने कुछ तो गईस चाहा हम वहाँ पहुच जाएंगे तो जब मैं आपको अप्टीट करते हैं तो गाइस हम पहुच चुके हैं आप पे सुनम बापी के खर तो आप दे को और मेंकिख्गी आ मेरे ने को हम आपको आपक,ollen तो हम आपको ओ मारे यहाँ गरी काहीज़ हम पहुच इस पहुच झ Mouse एचए सिसन तो चहुच को तेरा मेंकिवाऽ ही भी इस विए ने ने कुचे पर फ्रूट्ड़ कर देए में अट जुहार चेप्र कर दो डिगाई तो तो गाइस बावी घर पर आ गई और यह भी घर पर आ गया है भावी तो बहुत दिन के लिए घूमने गई थी अपने घर देक्टे यह और किचन में चलते हैं और देखते हैं क्या हुआ जो को अशुक्षा और रोटिया बन चुकी है मम्मी ने बना दिया और यह भावी प्लसनची लेएं हम बनाएंगे हम सिर्फ चतनी बनाएंगे और यह हमारी मम्मी हम सब की मम्मी इदर देखों यह हमारी मम्मी यह बहुत अच्छा सब्सक्राइब था लिए अपर लोगों से विर आप लोगों तो खाना पीना का करते हुआ है जो अब बन रहा है जों के लिए बन रहा है और जिससे खाना होगा वो भी खानेगा हलका फिलका खाना तो खाना बन रहा है और मैं भी छेंज करती हूँ फिर आप लेकों से मिरती हूं गाइस व्लोग को पूरा देखा क्रोपी इस तो घर तो हम पाँचके हैं बट मैं भापी के घर पर चाता ब्लागिंग नहीं कर पाई तो थोड़ा टाइम लगता है इसलिए हम हमें टाइम लग जाता है घर पहुंचते पहुंचते अब जितना भी व्लॉग मैंने वहां पर बनाया है उसको देख लेना और अभी तो बहुत सारे फेस्टिवल्स आरे व्लागिंग करेंगे वह भी देखना आप तो यहां कोई रहता ही नहीं है इस पूरे फ्लोर में उपर से लेके नीचे तक कोई नहीं रहता तो गंदी होएंगे बस एक इंसान रहता है पर जाड़ो लगा रही है रात के पता है कितना टाइम और आपको टाइम दिखाती हूं आपको मेरी बात विश्वास नहीं हो रहा ना यह टाइम देखो तो यहां चट्रिया सफाइब अभी इस रूम में होएगा पेंट वगारा भी अभी यह रूम थोड़ा चल रहा है का आपको अधियों है काम चल रहा है इस पर जोर शोर से और गाइस मैंने अपने कपड़े चेंच कर लिये और अभी तक चेंच नहीं करें आप इस तिखाती हूं गुट मर्निंग गाइस तो रात को मैं सो गई थी इसलिए मैंने आगे का व्लॉग कंटीनियू नहीं कराता तो अब व्लॉग मैं कंटीनियू कर रहे हूं उठकर आप नाच्ता वगारा करूंगी फिर आप लोगों से मिलती हूं अभी थोड़ी देर में जब तक मैं अपनाश्ता कर लेती हूं मुहाद दो लेती हूं फिर आप से लिए पाव भाजी का समान तो आज हमारे गर बनेगी प बनातों पाओ भाजी बनाती है। तो आप देख सकते हैं रिसीप को फॉलो भी कर सकते हैं लों चलते हैं किचन में इस हमारे घराज बनने वाले पाव भाजी तो पाव भाजी में डाली है हमने क्या क्या डाली है गोवी सीतपल गिया तो इसमें अपनी मन चाये सबजी डाल सकते हो कुछ भी और फिर इसको बॉइल करना है अच्छे से जब यह बॉइल हो जाएगी तो इसको थोड़ा सा मैश क करना है तो जब यह बॉइल हो जाएगा अपनाप से ठोड़ी इसमें थोड़ी मतर भी आड़ कर सकते हो तो इसमें डाल रहा हम थोड़ी सी और मटर टमाटर भी से बॉइल कर रहा है साथ-साथ है यह अधि हमारे मतर और हमारे गंदे से कुकर को एगनौर करना हम मेरे पास नया भी आप बठामें यही वाला अच्छा लगता है इसलिए मुझे में बना रहा है नया वाला अधे को रखा उपट आप पहीया नयाक है दो कि आज है न काट के पानी वे वह और यहां पर मारी पावभाजी बॉल हो चुकी है अब इसको खोलेंगे और देखेंगे कड़ाई रख दिया है इसको फ्राइ करने के लिए बनाने के लिए और इसको पानी में से निकाल के अलग कर रहे हैं दूसरी कड़ाई में इसको भी पीसेंगे में तोरी की प्याच और यह मसाला इसमें मिर्शा आदर कर थोड़ा कर यह बिदाल लिया फीस में कि इसको इसमें डालें जिए पांदे अधर पाव भाजी मसाला बनाया है अब इसके अंदर डालेंगे हम पाव भाजी मसाला कितनी चमच डाला थैं एक चमच में चारबात चमच डाला तक हम थो चेपकाँ को बाइद को थोड़ा मेश करने के बाद हमने मसाले के बाया है अब इसको थोड़ा पकान आदिए को इसमें थोड़े साधे डाले नमक भी कोड़ें तो बनने को डिकाथी ओंभाबाज जाएं पई बना यार्य तरह कि बनारें पपावभाजी तो बहुत रहे हैं पावभाजी अजाते में वीडियों जाएं पीछ आप देख सकते हो यह पावभाजी आए पावभाजी कैसे बनती है इनको नीद आरी है तो बहुत जादा था क्यों है इनों ने बहुत काम करा है अभी इसलिए पाव भाजी इनके हैंडों तो पाव के ब्रेड आ चुके हैं एक दो तीन बहुत है हमारे लिए इसमें से भी बच जाएंगे और यहां पर हमारी पाव भाजी थोड़ी देर के लिए पक रही है जैसे चाहेंगी इसमें थोड़ा सा बटर डानीए थोड़ा सा घी भी डाल सकता आप ऑप्शनल है दोनों में से कुछ भी डाल सकते हो और पाव भाजी का मसारा भी आ गया है पर हमने डाल दिया है कोई बात नहीं है तो गाइस यहां पर पाव सिक रहे हैं और पाव भाजी बन च मैं ज्यादा नहीं खाती इसलिए थोड़ा सा डालूंगी और फिर थोड़ा सा डालें हम इसमें बटर इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर और और वाइस भाजी नीबू प्याज और यह हमारे सिक्के हुए पाव तो गाइस मेरी प्लेट हो गई रैडी मैं खाती उसरा देखिए पूल प्लेट सफा सफा तो इनको भाव पाजी बहुत पसंद आई है यह तो मने फोन से नहीं निकलते पता नहीं कौन से काम में बजी आई यह चोटे भाई यह बड़े भाई तो गैस अब मैंने फेस्वाश करा है तो गैस आपको यह थोड़ा बहुत भी पसंद आई हो तो वीडियो को जादर सी जादर शेयर करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करें और वीडियो आप से में एक्स्ट व्लाग में जब तक के लिए बाई यह गुट नाइट